नमस्कार दोस्तों, एस एन ELECTRICAL ACADEMY के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, हम UP ITI instructor में आने वाले Employability skill और कंप्यूटर के क्वेश्चनों का डिस्कशन कर रहे थे। यदि इससे पहले के पार्टों को आप नहीं देखे हैं तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक डाल रखा है, वहां से उन सभी वीडियो को कंप्लीट वॉच कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, इसमें मैंने कंप्यूटर के ही क्वेश्चनों को इंक्लूड किया हुआ है, अच्छे अच्छे क्वेश्चनों को, प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चनों को ही इंक्लूड किया हुआ है। कंप्लीट वीडियो वॉच कीजिएगा, आपके UP instructor में इस वीडियो में से ज़रूर आपके क्वेश्चन मिलेंगे। पहला नंबर जो क्वेश्चन है, इसमें कहा जा रहा है कि कौन सी डिवाइस प्रोग्राम और डाटा के बीच का अंतर समझा सकती है। तो वो जो डिवाइस होती है वो माइक्रो प्रोसेसर होता है। इसमें कह रहा है कि प्रोग्राम और डाटा के बीच अंतर जो समझाती है उस डिवाइस को क्या कहते हैं, तो वो माइक्रो प्रोसेसर होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आउटपुट डिवाइस वो डिवाइस होती है जिसके द्वारा हम कंप्यूटर पर कंप्यूटर के द्वारा हार्ड कॉपी प्रदान करते हैं। इनपुट जिसके माध्यम से हम कोई भी डाटा कंप्यूटर में भेजते हैं वो इनपुट हो जाता है। मेमोरी जो होती है वो प्राइमरी और सेकेंडरी मेमोरी होती है, जैसे R A M random access memory, ये मुख्य मेमोरी, मेन मेमोरी या भीतरी मेमोरी होती है। आर ओ एम ये भी प्राइमरी मेमोरी के ही अंतर्गत आती है, लेकिन ये अस्थाई होती है और ये अस्थाई होती है और ये अस्थाई मेमोरी होती है। फिलहाल यहाँ माइक्रो प्रोसेसर आंसर होगा सही और ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है दो नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि कंप्यूटर की मुख्य मेमोरी क्या होती है। मुख्य मेमोरी यानी प्राइमरी मेमोरी, और इसी का दूसरे नामों से भी हम जान सकते हैं भीतरी मेमोरी, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अब इसमें सहायक मेमोरी और बाहरी मेमोरी जो होती है ये सेकेंडरी मेमोरी कहलाती है। अगला जो क्वेश्चन है थ्री नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि विंडो एमी में एमी से क्या शब्द बनता है। एमई, एमी जो होता है मिलेनियम को प्रदर्शित करता है, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है मिलेनियम, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। याद रखिएगा एमी जो होता है ये विंडोज सिस्टम है। अगला जो क्वेश्चन है चार नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि रैम आर ए एम, इसका full form random access memory, किस तरह की मेमोरी होती है। तो ये जो मेमोरी होती है मुख्य मेमोरी के अंतर्गत आती है। ऑप्शन जो आप इसका देखेंगे डी ऑप्शन।
यहाँ पे दिया हुआ है डी ऑप्शन पे मुख्य मेमोरी होती है। अगर तो यहाँ पे आप डी ऑप्शन सही करेंगे। यदि मुख्य मेमोरी नहीं रहता तब हम भीतरी मेमोरी टिक करते। और बाह्य मेमोरी, बाहरी मेमोरी और सहायक मेमोरी ये सेकेंडरी मेमोरी को कहते हैं। अगला जो फाइव नंबर क्वेश्चन है, फाइव नंबर में कहा जा रहा है कि एसेसरीज जिस तरह जिस स्थान पर सिस्टम यूनिट से जुड़ते हैं उसे क्या कहते हैं। एसेसरीज जो यूनिट होती है जिस स्थान पर जुड़ा है इस पॉइंट को हम क्या कहेंगे, तो इस पॉइंट को पोर्ट कहते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है पोर्ट, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है सिक्स नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि ईथरनेट किससे संबंधित है। ईथरनेट जो होता है नेटवर्क टोपोलॉजी के अंतर्गत आता है और ये एल ए एन से संबंधित होता है। एल ए एन का फुल फॉर्म जो होता है लोकल एरिया नेटवर्क होता है। तो ईथरनेट याद रखिएगा एल ए एन से संबंधित होता है, लोकल एरिया नेटवर्क से, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। एम ए एन का फुल फॉर्म होता है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क होता है। अगला जो क्वेश्चन है सेवन नंबर की कंट्रोल, शिफ्ट और अल्ट को कौन सी कुंजियां कहते हैं, तो इसको कहते हैं अल्फा न्यूमेरिक की। मतलब इस कुंजियों की द्वारा किसी और की सहायता से हम कोई भी इंस्ट्रक्शन निर्देश दे सकते हैं। जैसे कंट्रोल है, कंट्रोल प्लस एस हम दबाएंगे तो कोई भी डॉक्यूमेंट्स या फाइल सेव में चले जाएंगे। इसलिए इन तीनों के समूह को हम अल्फा न्यूमेरिक कीज कहते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। फंक्शन की जो होती है वो एफ वन से एफ बारह तक होती है फंक्शन की, ये बारह इसकी संख्या होती है और एफ वन से एफ बारह तक चलती है। अगला जो क्वेश्चन है एट नंबर, इसमें कह रहा है कि मैग्नेटिक कोटिंग क्या होती है। जब किसी मेमोरी पर मैग्नेटिक कोटिंग की जाती है तो वो किस मटेरियल का होता है। तो पिछले भी वीडियो में मैंने इसका एक क्वेश्चन आया था, वहाँ भी इसका डिस्कशन किया था। एफ आई होता है, यानी फेरस की मात्रा इसमें होती ही होती है, तभी तो मैग्नेटिक का गुण ये रख रही है। मैग्नेट जो होता है वो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल को अपने तरफ अट्रैक्ट करता है। तो यहाँ पूछा है कि मैग्नेटिक कोटिंग क्या होती है, तो ये जो होती है आयरन सल्फेट रिकॉर्डेड पदार्थ होते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, आयरन सल्फेट रिकॉर्डिंग पदार्थ, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला जो है फुल फॉर्म से है नाइन नंबर की ओसीआर का पूर्ण रूप क्या है। ओसीआर का पूर्ण रूप जो होता है ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन। कहीं कहीं रीडर भी देता है, लेकिन प्रायोरिटी में आपको रिकॉग्निशन देना है। अगर रिकॉग्निशन नहीं होता है तब आप रीडर दे सकते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है टेन नंबर की इंफॉर्मेशन के कलेक्शन को क्या कहते हैं। तो इंफॉर्मेशन के कलेक्शन को हम फाइल कहते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। प्रिंटर के द्वारा हम कोई भी कंप्यूटर के द्वारा आउटपुट लेते हैं, वो प्रिंटर के माध्यम से हमें मिलता है। पाथ जो होते हैं ये रिंग्स, बस, स्टार, ये पाथ में आते हैं। अगला जो क्वेश्चन है ग्यारह नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि निम्न में कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है। निम्न में आउटपुट डिवाइस मतलब कंप्यूटर के द्वारा हम हार्ड कॉपी प्रदान करते हैं, लेते हैं, वो आउटपुट जिस सिस्टम से, जिस उपकरण से हमको मिलता है हार्ड कॉपी, वो हमारा आउटपुट के द्वारा मिलता है। तो प्लाटर जो होता है, बड़े-बड़े बैनर पोस्टर बनते हैं, वो प्लाटर के माध्यम से बनते हैं, तो ये आउटपुट डिवाइस है। चूँकि यहाँ कहा है कि नहीं है। प्रिंटर ये भी आउटपुट डिवाइस है, मॉनिटर ये भी आउटपुट डिवाइस है जो कंप्यूटर की डिस्प्ले होती है। मॉनिटर के द्वारा हम सॉफ्ट कॉपी प्रदान करते हैं, प्रिंटर और प्लाटर के द्वारा हम हार्ड कॉपी प्राप्त करते हैं। टच स्क्रीन जो होती है ये इनपुट डिवाइस होती है। और यहाँ कहा है कि निम्न में आउटपुट डिवाइस कौन नहीं है, यानी टच स्क्रीन सही होगा, क्योंकि टच स्क्रीन इनपुट डिवाइस होती है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है बारह नंबर, इसमें कहा जा रहा है बारह नंबर में कि इंस्ट्रक्शन के उस समूह को क्या कहते हैं जो कंप्यूटर को बताता है, तो प्रोग्राम होता है, जो कि ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है प्रोग्राम, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। कंपाइलर जो होता है ये लैंग्वेज ट्रांसलेशन सॉफ्टवेयर के अंतर्गत आता है। कंपाइलर होता है, इंटरप्रेटर होता है।
और एक इसमें असेंबलर भी आता है। तीन प्रकार के लैंग्वेज ट्रांसलेटर सॉफ्टवेयर होते हैं। अगला जो क्वेश्चन है तेरह नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग कौन-कौन से होते हैं। तो प्रोसेसर में ए एल यू भी आता है। ए एल यू का फुल फॉर्म आप याद रखिएगा, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होता है। कंट्रोल यूनिट भी आता है जिससे हम प्रोसेस देते हैं, प्रोसेसर को कंट्रोल करता है, और रजिस्टर होता है। ये जो तीनों हैं A L U, control unit और रजिस्टर, ये प्रोसेसर के अंतर्गत आते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है चौदह नंबर कि निम्न में कौन सा रैम नहीं है। रैम यानी रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है, और रैम जो होता है ये दो प्रकार का होता है। एक होता है एस रैम, एस रैम यानी स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी, और एक होता है डी रैम। डी रैम का मतलब डायनेमिक रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है। रैम का केवल दो ही टाइप होता है। यहाँ पे कह रहा है कि देखिए ये तीन नंबर में एस रैम का है, एस रैम हमने बताया, डी रैम है, ये भी होता है रैम का टाइप, फ्लैश भी इसके अंतर-, अंतर्गत आ जाता है। लेकिन पी रैम जो होता है ना, पी रैम ये किस, इसका कोई पार्ट नहीं होता है, न इसका कोई टाइप होता है। यहाँ पूछा है कि रैम नहीं है यानी पी रैम नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है इसमें कहा जा रहा है कि कितने बेसिक कंप्यूटर भाषा का विकास किया था, किसने बेसिक कंप्यूटर भाषा का विकास किया था, तो वो जो थे जॉन जी कैमी थे, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, जॉन जी कैसी। बेसिक कंप्यूटर भाषा का विकास किसने किया, जॉन जी कैमी ने किया, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है सोलह नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि निम्न में कौन सा सिस्टम यूनिट का भाग है, सिस्टम यूनिट का भाग है, तो सिस्टम यूनिट के अंतर्गत जो आता है वो सीपीयू आता है। सीपीयू यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होती है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है सीपीयू सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। फ्लॉपी डिस्क और सीडी रोम और मॉनिटर ये हार्डवेयर के अंतर्गत आते हैं।
अगला जो है सत्रह नंबर की असेंबली लैंग्वेज क्या है। पिछले क्वेश्चन में मैंने बताया कि लैंग्वेज ट्रांसलेटर जो होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। कौन-कौन तीन है? तो एक असेंबलर होता है, एक कंपाइलर होता है और एक इंटरप्रेटर होता है। उसी से ये क्वेश्चन बनाया कि असेंबली लैंग्वेज क्या होती है। तो असेंबली लैंग्वेज जो होती है वो ले-, लो लेवल लैंग्वेज होती है। ऑप्शन जो दिया हुआ है कंप्यूटर असेंबल करने के लिए लैंग्वेज नहीं, कंप्यूटर असेंबल करने के लिए जो लैंग्वेज होती है मशीनी लैंग्वेज होती है। ये मशीनी लैंग्वेज ये भी नहीं होगा। असेंबली लैंग्वेज की यहाँ बात कर रहा है कि असेंबली लैंग्वेज क्या होती है, तो ये लो लेवल लैंग्वेज होती है। ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है कि लो लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है अट्ठारह नंबर की फ्लॉपी डिस्क किस प्रकार की मेमोरी से संबंध रखती है। तो फ्लॉपी डिस्क जो होती है वो सेकेंडरी मेमोरी के पार्ट होती है और ये वोलाटाइल मेमोरी के अंतर्गत आती है, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है वोलाटाइल मेमोरी, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। इंटरनल यानी इंटरनल में आपका, अ, आंतरिक मेमोरी हो जाएगी, इसमें आ जाएगा रैम और रोम इंटरनल में। उसके बाद एक्सटर्नल यानी बाह्य मेमोरी आ जाएगी। बाह्य मेमोरी में आपके जो आप अलग से मेमोरी सेट करते हैं, जैसे magnetic disk, floppy disk, P ROM, E ROM, इस तरीके की एक्सटर्नल में चली जाएगी। अगला जो क्वेश्चन है उन्नीस नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि कंप्यूटर भाषा जावा के आविष्कारक कौन है। कंप्यूटर की एक लैंग्वेज होती है जावा, इसका आविष्कार किसने किया था? सन माइक्रोसॉफ्ट ने किया था, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है सन माइक्रोसॉफ्ट, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है बीस नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि निम्न में कौन सा एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है। नहीं की बात किया है तो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो होती है पेरल ये भी होता है, जावा ये भी होता है, फॉक्स प्रो ये भी होता है, और सेल नहीं होती है कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है इक्कीस नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि फ्लॉपी डिस्क किसका उदाहरण होता है। तो फ्लॉपी डिस्क जो होता है ये सेकेंडरी मेमोरी का उदाहरण होता है, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है सेकेंडरी मेमोरी, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। मेन मेमोरी जो होती है वो प्राइमरी मेमोरी होती है, और ये जो होती है आर ए एम होती है और आर ओ एम होती है। रैंडम एक्सेस मेमोरी और रीड ओनली मेमोरी होती है।
अगला जो क्वेश्चन है 22 नंबर की फ्लॉपी डिस्क किस चीज़ की बनी होती है? तो फ्लॉपी डिस्क जो होती है इसकी आकृति वृत्ताकार होती है और इसके बीच में एक गोल होल होता है। और जिस तरीके से आपकी पहले सीडी जो आती थी, सीडी जिसकी एक ऐसी गोल आकृति वृत्ताकार आकृति हुआ करती थी और इसके बीच में होल हुआ करता था, तो उसी को समझिए कि ये फ्लॉपी डिस्क का ही है। अब फ्लॉपी डिस्क जो होती है ये हार्ड तरीके का प्लास्टिक होता था, लेकिन इस प्लास्टिक की जो खासियत थी वो लचीला हुआ करता था। ऑप्शन जो ए दिया हुआ है कि यह लचीली प्लास्टिक सामग्री की बनी होती है, कौन? फ्लॉपी डिस्क, और इसकी ऐसी आकृति होती है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है तेईस नंबर कि मैग्नेटिक कोटिंग का अदृश्य डॉट डॉट होता है। मैग्नेटिक कोटिंग पर अदृश्य क्या होता है? तो मैकेनिकल स्पॉट होते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है मैकेनिकल स्पॉट, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन 24 नंबर कि इस मैग्नेटिक स्पॉट पर ही डॉट डॉट होती है। मैग्नेटिक स्पॉट यानी ये जो आकृति एक मैग्नेटिक स्पॉट, इसमें हम फ्लॉपी डिस्क लिए और इस पर फेरोमैग्नेटिक मटेरियल की लेप लगी रहती है। तो कोई भी इस फ्लॉपी डिस्क में जब हम डाटा रिकॉर्ड करते हैं तो इसी पार्ट पे वो डाटा रहता है। तो इस क्वेश्चन में जो कहा है कि मैग्नेटिक स्पॉट पर ही डॉट डॉट होता है, तो मैग्नेटिक स्पॉट माने इस एरिया में कौन रहता है, तो रिकॉर्डेड डाटा, जिस जो इस डाटा को मैंने इसमें रखा है वही डाटा इसमें रहता है। ऑप्शन जो ए दिया हुआ है कि डाटा रिकॉर्डिंग, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन 25 नंबर और ये अंतिम क्वेश्चन होगा। इसमें कहा जा रहा है 25 नंबर में कि फ्लॉपी डिस्क मुख्यतः किस काम में इस्तेमाल होता है। फ्लॉपी डिस्क किस काम में इस्तेमाल होता है, तो ऑप्शन जो ए है वो बैकअप रखने के लिए, ये भी होता है फ्लॉपी डिस्क का प्रयोग। इसमें भी बैकअप कोई भी डाटा लेना होता है तो इसमें हम फ्लॉपी डिस्क का प्रयोग करते हैं। बी जो है कम मात्रा में डाटा एक जगह से दूसरे स्थान तक भेजने और, और लेने के लिए, इसमें भी फ्लॉपी डिस्क का प्रयोग किया जाता है। अर्थात उपरोक्त दोनों में फ्लॉपी डिस्क का प्रयोग किया जाता है। फ्लॉपी डिस्क की आकृति में जब आप जाएंगे तो इसकी आकृति वृत्ताकार होती है और इस पे गोल सेंटर में होल होता है, और जो भी डाटा इंस्ट्रक्शन स्टोर किए जाते हैं इस फ्लॉपी डिस्क में तो इसी एरिया में स्टोर होते हैं।
फिलहाल यहाँ 25 नंबर आंसर जो होगा वो उपरोक्त सभी, उपरोक्त दोनों सही हो जाएगा, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। साथ ही साथ इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो इस वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।